टेंकर बुलाना ठीक है और ये भी आप सबको बता है ये क्या हो रहा है आपकी एंग्लिश को भी सलाव है और आप लोग यार बड़ी मैनत करते हो यहां पर यह सारा मेंटेन करते हो असलाम अलेकुम पांच ऐसी वजुहात बैरिया डाउन कराची में आपको आने पे मजबू करती हैं तो यह सारी चीज़ें आप आज की वीडियो में जान पाएंगे जो लोग हमारे चैनल पर नहीं हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को भी प्रेस करें ताके हर नहीं आने वाली वीडियो आप तक बरवक्त पहुंच सकें तो चलते हैं बगार किसी वजुहात हम जानना चाह रहे हैं जो के बैरियर टाउन आने पर मजबूर करती हैं नबर वन से स्टार्ट करें सर बई सबसे पहले तो मैं आप से इंफ्रस्ट्रेक्चर की बात करूंगा साइब ठीक है इंफ्रस्ट्रेक्चर आप समझते हैं ऐसा है कि बैरियर टाउन सबस्काराइब क्या क्या है ,NUMBER 1 ,NUMBER 2 ,KIS चीज आप समझे ,NUMBER 2 , जो मैं समझता हूँ , यहाँ पर लोकेशन ,LOKAYSAN ,LOKAYSAN मैं समझता हूँ एक ऐसी चीज़ एक कोई भी बन्दा अगर पर्चेस करता है तो वह सबसे पहले लोकेशन को ही देखता है तो जगह कितनी अच्छी है या नहीं है चीक है अच्छा इसके इलावा मैं आपको एक चीज और बताता चलू तीसरे नंबर पर जो चीज आती है वह यह है कि यहां पर आपको बैक अप सिस्टम मिलता है यहां प फॉरण से पहले आने का सोचते हो क्योंके बैरिया टाउन कराची में लाइट बिल्कुल भी नहीं जाती है जैसे रिसेंटली अभी एक शॉट फॉल आया पूरे मुल्क में लेकिन इस चीज के साथ में एक चीज को क्लियर कर दूँ वह यह कि बहुत सारे लोग यह बात करत हैंगे वह सबसे बड़ा मसला और कराची के रहाईशों के लिए तो यकीन बहुत बड़ा मसला है यार मैं वीडियो देख रहा था कुछ दिन पहले के सुबा सोगर उटते हैं नलका खुलते हैं पानी नहीं आदा ठीक है पानी का बड़ा इतना बड़ा मसला है कि यह हम जि अदे हो प्रिजिट बंके विलाज में चाहे आप रहते हूं बैरिया के अपार्टमेंट्स में पानी वह वह तो नहीं और वह वह तारी हैं पानी के बगए आप बिलबुल भी नहीं रह सकते हैं बोगेंगें लिए पानी का इस्तामाल मेरे केमरामें मुस्कुरा रहे हैं I'm वहां पे आपको जो हम खुद बेसिकली हैं कराची से मैं अपनी वीडियो में बात कर चुका हूँ लेकिन वह पानी का खतम हो जाना फिर टेंकर बुलाना ठीक है और यह भी आप सबको पता है क्या हो रहा है कराची में आप किसी महंगे से महंगी जगा पे भी रहते हो मैं किस सुसाइटि का नाम लोँ वही आपको टेंकर मंगाने पड़ते हैं समंधर किनारे आप बैठे हो लेकिन मंगाने पड़ते हैं आपको टेंकर लेकिन भई बियर्या में जो लोग चैते हैं बहुत दूर है बेरिया टOWN कराची हाईवे पे कौन जाएगा इतने दूर रहा यह एक अलग मसला है कि आप यहां पे जो गीजर इंस्टॉल करते हो आपको अलेक्ट्रिक गीजर इंस्टॉल करना पड़ता है क्योंकि यहां पे गैस की सप्लाइब आप जैसे कि मैं पहले वीडियो से बदा चुका हूं कि यहां पे स्लेंडर का इस्तमाल होता है और जो आप अगर किसी पीसेंड में इंटर होते हो फ़र एक्जम्बल पांसो गस का फ्लॉट है तो वहां पर आपको जो है डिफरेंस नजर आता है बाहर का और बेरे टॉन का राजिकर वह डिफरेंस क्या होता है आपको जो विलास मिलेंगे वह अटर इलिवेशन तो चेंज होग प्रेकर तो यहां पर जो यह आइडीय का लिया है गड़व की तरस पेंज लिया के लिया जब हमने लिया लेकिन कि अभी हम विडियो बना रहे तो मैं और साकेपी बात करें कि यहार पांच वजुआत तो हैं यह वजुआत बहुत सारी है फिर आपको जो यह ब्या टाउन हर प्रीसेंट के अंदर, हर प्रीसेंट के अंदर जो मस्जिद बनाई है, मस्जद सईह्य है, मस्जद बनाई है, आपको लुग दिस्टेंस पे एक बहुत ही शांदार किसम की मसाजद मिल जाती है, फिर जैसे हम इस वक्त मौझूद हैं, यह जो फलैक पॉल की लोकेशन है, यह चीजें भी आपको मजीद अट्रैक करती हैं कि आप बैरिया टाउन किराची कल नहीं आज ही आजाओं अच्छा यह इस वक्त हम मुझूद हैं बैरिया टाउन किराची फिल्स में और यह यह एक हमारे दोस्त हैं जो के नराज हैं तेहाई खूपसूरा जगह के ऊपर हवा बहुत तेज है यार पानी का दूसरा रुख भी अब आम आपको बताने चलते हैं कि कौन सी ऐसी पांच बजू हाथ हैं जिनको जानने के बाद आप पर यहां से जाने का भी सोचते हैं तो सबसे पहले नंबर पर जो बाद आती है वो यह है कि यहां पे जो लोग बहु हों गई क्या वो इन चीजों को बरदाश्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं बहुत सारे लोगों ने क्या किया उन्हों वह यह समझते रहे कि यार बीस पची पचीस हजार रुपए में आपको एक अपाटमेंट मिल जाता है लेकिन उसके साथ साथ फिर उसकी मेंटेनेंस म बढ़ती है दूसरी चीज यह है कि आपको जो ग्रॉसरी यहां से आप लेते हो जरूरी नहीं है जो चीज जो रेट सापको कराची में जो मिलते हैं वही सेम यहां पर मिलते हों को इम्तियास सूपर स्टोर है वहां पर आपको सेम प्राइज में सारी चीज़ें मिल जाती है लेकिन हर बंदे के पास एड़ टाइम गाड़ी नहीं होती कि वो गाड़ी निकाले और इम्तियास तक जाए तो जो करीबी मार्ट है वो वहाँ से जाके फिर अपने लिए चाहे वो महिंगी हो या सस्ती हो फिर वो चीजें वो परचेस करते हैं ये चीजें बहुत सारे लोगों को नागवार गुजरी और फिर उन लोगों ने जल्दी जल्दी यहां से जाना ही मुनासित समझा नमबर डू दूसरे नमबर पर जो चीज आती है बहुत सारे लोग जो कि कराची में जॉब करते हैं कराची में उनका काम है या जो चीज भी है तो उनके लिए डेली रूटीन में आना जाना बहुत जादा मुश्किल होता था बहुता कुछी होता कि किसी दिन गारी इंसान के पास नहीं भी होती तो फिर हलाके बैरिया टाउन कराची की ट्रांसपोर्ट बिलकुल यहां पर वो देता है लेकिन इसकी टाइमिंग्स हैं अब हर इंसान की जॉब्स की अपनी अपनी टाइमिंग होती है तो फिर वो ज़रूरी नहीं कि इन सब चीजों से मैच होती हो तो इसलिए फिर बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनकी जॉब टाइमिंग्स की वज़ा से उनको यहां से जाना पड़ा यह तो होगी दो चीज़ें अच्छा अगेन चोई साब उट गए ठीक है तो एक सबसे बड़ा मसला जो के कराची की रहाईशियों को सबसे जादा जो प्रॉब्लम यहां पर फेस करना पड़ी वो यह कि स्कूलिंग स्कूलिंग एक ऐसा मसला है कि आप अपने बच्चों के लिए इस चीज़ पे किसी किसम का भी कॉंप्रमाइज नहीं करते हो बैरियर टाउन में आपको सिफ दो स्कूल मिलते हैं बैरियर टाउन के अंदर उन दो स्कूल में अब हर इनसान फीसिस को बरदाश नहीं कर सकता यहां पे फीसिस थोड़ी सी जादा है एस कंपेर टू सिटी में जो आपको स्कूल के अच्छा ऑप्शन जब बहुत सारे मिलते हैं तो फिर आपको लाजमी सी बात है आपके पास च्वाइस होती है तो यहां पे लोगों के पास च्वाइस बिल्कूल भी नहीं थी ठीक है अब जो जो लोग 27 में रहते हैं एक तो फिर यह कंवेंस का प्रॉब्लम गाड़ी होना जरूरी है या फिर आपको बैरिया के जो स्कूल हैं दोनों स्कूल कंवेंस भी देते हैं लेकिन मसला फिर यहां पर आ जाता है कि आप जो है इन उसकी फिर फिर फो चार्जिस लेते ह ठीक है तो यह चीजें भी हैं आपको कंवेंस का मसला होता है फिर स्कूलिंग का जो मसला है आपको किसी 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 की किसी किसम कर माश कर सकते हो तो यह तो आ गया तीसरा बड़ा मसला क्यों बस क्यों करूं अच्छा भाई तीन मसले तो मैंने बता दी है तीन जो कि आपको कराची से बैरिया से फॉरन वापस जाने पर मजबूर करते हैं ठीक है अब एक पॉइंट आपने बताना है मुझे जल्दी आली बताते हैं आपने कौन-कौन से बताते हैं यही तो हमारी बद्र निकलती नहीं है यह नहीं दprogram कर रहें उनकी उपर रहें वहारे हैं क्यों प्रीजानी होती है पता मसला कर as a यहां आता है जब आपको वहारे हैं साकी उसके बाद पिर वो यहां पर काफी महंगा है एस कंपेर तू कराची ठीक है वहां पर आपको यूनिट यहां के मुगाबले में सस्ता पड़ता है तो बहुत सारे लोग जिनको नहीं पता था कि यहां पर यूनिट थोड़ा सा महंगा है और जो सेलेंडर के लिए जो कॉल करना फिर वो आते हैं फिर कभी आप घर पर नहीं होते हो फिर वो चले जाते हैं तो यह थोड़े से ऐसे मसाइल हैं जिनकी वैसे आप फॉरण यहां से जा सकते हो लेकिन आपको जो हमने पॉजि जो कि बहुत जादा नजर आता है आप समझ गया हूं अब बताएं वह कौन सा मस्ला है जिस मसलेगी में बात कर रहा है तो हूँ जो कुछ बोलने वाला था अभी मैं चुप हो गया हूं ठीक है अच्छा तो ड़नी लगता है लेकिन जैसी बात है हर इंसा नहीं होता है कि ड कि अजय है बहुत को सब्केस्ट में तो लिकिन यार आपको संठ नहीं नहीं कर रहा हूँ लेकिन यह जो बर्गर ने ृठीरफ यूद वहां पैर मैं घ्रक्रेय्ट में पड़कर रहा हूं वह साभव थ है हुशर वो भाई उसको ना उन्होंने को पट्टा डालावा थो थो मैंदा उनसे बात कि मैं रेक्स को पट्टा डालो भगदाव में रहा गया, तो शुकर है गाड़ी पास कडिए तो मैं फॉरण से पहले जा गए उसमें पैढ गया, वकुत्ता काट ले कुछ लिए यह पढ़ता, इ है तो वहां पर तो इससे भी ज्यादा ख़तरनाग सिचेशन है यह जो स्ट्रीट डॉग्स हैं इनके हवाले से तो यह इसी रिजन नहीं है आप ठोस वजा बताओ नहीं आपने जब टॉपिक स्टार्ट किया तो आपको ठोस वजा बतानी पड़े माइक को जादा नहीं इलाओ ना ठीक है कि यहां पर जो है जो है जो कराची में हर किसम का जो है जो है एक मिन आपकी बात कर रहा हूं असलाम लेकुम बाई जाए ठीक है बाई ये कहता है बाई बारीया की जौकियो वहां ख्याल रखता है ऐसा ही है ना और आप लोग यार बड़ी मैनत करते हो यहां पर यह सारा मेंटेन करते हो तो खेर आप आपका थोड़ा सा टायम लिए आमने थैंकि फो मच ज़ा करने थीक ठीक है थीक है थैंकि सो मच थैंकि अच्छा आप कंटीनियू करें तो चले है यह है चला इचिस के तरह अपकी बात शही है लैकिन कराची में जिस तरह फेक्टरिस हैं जिस तरह कमर्श मैंच तो यहां पर कोई रहते हैं जो जाप करते हैं इतनी बड़ी तदाद में तो लोग नहीं करते हैं यहां पर बिजनिस करते हैं तो मैं यह समझता हूं कि यह एक बहुत बड़ा पॉइंट है कि यहां से रोज कराची जाना कराची से रोज यहां पर आना मुश्किल है यह फैर मैं यह डिसकस कर चुका हूं मैं जब यहां कि कोसिश की कि यहां पर क्या यिशन बात है और पिरियरा को अपका चोड़ने का दिल नहीं करेगा पॉर्भर इघव हैं करें कि जोड़ने को आप सबसे मलगादा की आपे इस वजोहí न जाने और जाने की दोनों बता सकूँ तो इन्शाला तर एक दाफ़ा फिर नेक्स वीडियो में दोबारा आप सुक्से मुलकात होगी सागे बैठ जाएं तो तब तक के लिए अपने होस्स सेयत साजित हुसैंचा और मेरे दोस्सागे पान को इजाज़त दीजिए लाफिस